दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कई बार ऐसा होता है कि बड़े-बड़े योजनाकार भी बुरी तरह मात खा जाते हैं। अब किसको यह पता था कि G-20 summit जब बिल्कुल अपने शिखर पर होगा, क्लाइमेक्स पर होगा, जब दुनिया भर के राष्ट्राध्यक्ष, डिप्लोमेट्स टॉप लेवल के वो देश की राजधानी में होंगे, उसी वक्त देश के छह राज्यों के सात विधानसभा चुनाव के उपचुनाव के रिजल्ट भी आ जाएँगे। टीवीपुरम में तो हो सकता है कि खबर न चले, टीवीपुरम को प्रबंधित किया जा सकता है, लेकिन अब सारे अखबारों, खासकर अंग्रेजी के बहुत सारे जो अखबार हैं जिनमें अब भी जर्नलिज्म बचा हुआ है, या कम से कम लोगों को खबर देने, सूचना देने की एक, एक जो, एक जो जिजीविषा होती है, इच्छा होती है, एक कमिटमेंट जो एक जर्नलिस्टिक होता है, मीडिया का कमिटमेंट, वो बचा हुआ है, तो अखबारों में तो छपी जाएगी। अब उसको कितना आप मैनेज करेंगे? वही हुआ इस बार। तो दोस्तों, NewsManthan में हमारी पहली जो कहानी है आज की, वो यही है कि कैसे जब G-20 का पूरा का पूरा जो कार्यक्रम है अपने बिल्कुल आखिरी पड़ाव पर और सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव पर, जब राष्ट्राध्यक्ष शिखर वार्ता के लिए, टॉप लेवल की बैठक के लिए दिल्ली में मौजूद हैं, तो कल यानी शुक्रवार को छह राज्यों के सात विधानसभा के उपचुनाव के नतीजे आ गए। बहुत बड़ी घटना इसलिए हो गई कि INDIA यानी INDIA अलायंस, INDIA अलायंस बनने के बाद ये पहली बार है कि बाई इलेक्शन हुए और उस बाई इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी INDIA अलायंस की पार्टियों से पीछे रह गई। सबसे बड़ी घटना तो ये हुई कि सात जो सीटें हैं, इन सात सीटों में तीन सीट पर भारतीय जनता पार्टी और चार सीट पर विपक्षी INDIA अलायंस की घटक जो पार्टियाँ हैं वो जीत गईं।
और भारतीय जनता पार्टी एक सीट जो जीत पाई उत्तराखंड की, वहाँ के बाई इलेक्शन की, वह भी 2405 वोट के अंतर से, यानी मार्जिन बहुत कम था। और चुनाव में सहानुभूति की लहर भी भारतीय जनता पार्टी की उम्मीदवार के पक्ष में थी, क्योंकि जिस एमएलए साहब के दुर्भाग्यपूर्ण निधन के बाद ये इलेक्शन वहाँ हो रहा था, उन्हीं के घर यानी उनकी धर्मपत्नी चुनाव लड़ रही थी और इस तरह से एक पक्ष में माहौल भी था, तो किसी तरह भारतीय जनता पार्टी वहाँ चुनाव जीत गई। अदरवाइज अगर वहाँ भी हार जाती तो ये बहुत बुरा हाल होता और पाँच और दो का हो जाता फासला, विपक्ष के पास पाँच सीट और दो सीट भारतीय जनता पार्टी के साथ। लेकिन सबसे बड़ा सेटबैक दोस्तों जो लगा है भारतीय जनता पार्टी को, वो उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले की घोसी सीट से। घोसी सीट पर समाजवादी पार्टी के सुधाकर सिंह उम्मीदवार, उन्होंने दारा सिंह, बड़े बलवान आदमी, दारा केवल नाम ही नहीं है, उनका काम भी बहुत ताकतवर जैसा है, इधर से उधर, उधर से इधर होते रहते हैं, न जाने कितनी पार्टियों में रह चुके हैं, मंत्री रहे हैं, कैबिनेट मंत्री, लीडर ऑफ पार्टी रहे हैं, यानी लोकसभा में एक बार वो अपनी पार्टी के लीडर भी बन गए थे। तो इस तरह का उनका किरदार रहा है। बड़े नेता हैं पिछड़े वर्ग के, लेकिन उनको जनता ने बुरी तरह हरा दिया। वो चुनाव से पहले उसी सीट पर एमएलए थे सपा के, इस बार वो भारतीय जनता पार्टी में आए, अमित शाह जी से मिले, गृह मंत्री से, और मिलने के बाद वहाँ गए और पर्चा उन्होंने भरा बाई इलेक्शन में बीजेपी की तरफ से, और एकदम आश्वस्त थे, ओवर कॉन्फिडेंट थे कि ये चुनाव तो हरगिज हम जीत जाएँगे। वैसे भी आजमगढ़ में लोकसभा में उम्मीदवार जीत गया था उनका, लोकसभा में भी बाई इलेक्शन हुआ था और आजमगढ़ सीट पर धर्मेंद्र यादव को हराकर निरहुआ जी कोई जीत गए थे, जो भारतीय जनता पार्टी के अब सांसद हैं। वो भोजपुरी फिल्मों और बम्बैया फिल्मों में आते हैं, गायक हैं, अभिनेता हैं, तो वो जीत गए साहब। अब वो जीत गए तो इसके आधार पर यह माना जा रहा था कि आजमगढ़ का मैदान साफ है, यानी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जनमत है। लेकिन लोगों ने क्या किया, लोगों ने बयालीस हजार से ज्यादा मतों के अंतर से, लगभग बयालीस हजार सात सौ वोट बताए जाते हैं, इतनी मार्जिन से भारतीय जनता पार्टी को सपा ने हरा दिया। यह बहुत बड़ा इलेक्शन है दोस्तों, यह सामान्य चुनाव नहीं है।
क्योंकि मुख्यमंत्री योगी दो दो deputy chief minister Uttar Pradesh के, दर्जन भर कैबिनेट मंत्री और न जाने कितने भारतीय जनता पार्टी के नेता, आरएसएस के प्रचारक एक घोसी निर्वाचन क्षेत्र में आजमगढ़ के एमएलए सीट के लिए लगे हुए थे। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा चुनाव बना दिया गया था और पार्टी ओवर कॉन्फिडेंट थी, सरकार ओवर कॉन्फिडेंट थी कि चुनाव जीत गए, लेकिन चुनाव हार गए। इस मामले में यह बहुत बड़ा चुनाव है। यह टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है दोस्तों। 1978 में एक चुनाव मुझे याद आता है, आजमगढ़ का ही। आजमगढ़ पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में बाई इलेक्शन हुआ था। मोहसिना किदवई कांग्रेस पार्टी की उम्मीदवार थी, 1978 की बात है। मोहसिना जी तब आ, आ, कम उम्र की थी, अब तो खैर बहुत बुजुर्ग नेता हैं, और वो चुनाव लड़ी और जीत गई। और रामबचन यादव जो उस समय जनता पार्टी के उम्मीदवार थे, उनके साथ पूरी सरकार थी, क्योंकि आपको याद होगा 1977 में जब चुनाव हुआ था तो उत्तर प्रदेश में पचासी सीटें हुआ करती थीं लोकसभा की, और उसमें इंदिरा गांधी की पार्टी साफ हो गई थी, क्योंकि इमरजेंसी का मामला था, इसके पहले इमरजेंसी लागू थी। तो जनता पार्टी की लहर थी और आजमगढ़ ने बिल्कुल सिरे से खारिज करके रख दिया कांग्रेस पार्टी को, और पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं सीट नहीं मिली। लेकिन मोहसिना किदवई बाई इलेक्शन में अठहत्तर में जीत गई, क्योंकि जो जीते थे वहां चुनाव राम नरेश जी, राम नरेश यादव, वो मुख्यमंत्री बन गए थे, तो मुख्यमंत्री की सीट से एक तरह से चुनाव हो रहा था और वहां पर थम्पिंग मेजॉरिटी, बहुत अच्छी मेजॉरिटी उनको मिली और वो जीत गई। लोगों का मानना है और इतिहासकार भी मानते हैं जो मॉडर्न हिस्ट्री के हैं, पार्लियामेंट्री, खासकर पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के, कि कांग्रेस को वो इलेक्शन टर्निंग पॉइंट उसका बन गया और इंदिरा गांधी की वापसी हुई उसके बाद कुछ ही साल के अंदर 1980 में। तो क्या ये देख माना जा रहा है, सवाल कर रहे हैं लोग कि क्या घोसी, वही आजमगढ़, उस घोसी में जो एक समय विपक्ष का गढ़ हुआ करता था, क्या इस चुनाव में सपा की यानी इंडिया अलायंस की जीत एक टर्निंग पॉइंट साबित होगा इलेक्टोरल हिस्ट्री में? एक बड़ा सवाल है। और दूसरा बड़ा सवाल दोस्तों यह है कि जो समाजवादी पार्टी अब तक पस्त पड़ी हुई थी वो अचानक सक्रिय हो गई। चाचा भतीजा दोनों एक कंधे से कंधे मिलाकर वहां कैंपेन उन्होंने किया, जबकि पिछले चुनाव में आजमगढ़ का जो बाई इलेक्शन हुआ था धर्मेंद्र यादव बनाम आदरणीय निरहुआ जी, तो उस वक्त जो है वो बिल्कुल अखिलेश यादव एक्टिव नहीं थे। अखिलेश यादव गए तक नहीं चुनाव में प्रचार करने। तो क्या इंडिया अलायंस ने वाकई ऊर्जा भर दी है विपक्ष में? विपक्षी नेता जो हताश थे, परेशान थे, क्या उनके अंदर एक नया जोश भर दिया है इंडिया अलायंस ने? हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता, जिनके पीछे इस समय ईडी पड़ी हुई है, मुख्यमंत्री हैं, वहाँ भी चुनाव उन्होंने जीत लिया बाई इलेक्शन डुमरी में। वो उन्हीं की सीट थी, यानी उनकी पार्टी की सीट थी। भारतीय जनता पार्टी इस बार बहुत आशान्वित थी, बहुत होप था उसको कि झारखंड में इस बार मोर्चा हम फतह कर लेंगे, लेकिन बाई इलेक्शन में वहाँ भी हार गई। तो ये जो परफॉर्मेंस इस बार विपक्ष की दिखाई दे रही है वो बेजोड़ है दोस्तों। और ये वाकई ये इलेक्शन जो है, आश्चर्य नहीं कि अगर सब कुछ ठीक रहा, इंडिया अलायंस में अगर कोई गड़बड़ी न हुई अब तक आगे, तो कुछ भी हो सकता है। जिस तरह का माहौल बनता दिखाई दे रहा है। भारतीय जनता पार्टी की सीट थी बंगाल में और वहाँ पर टीएमसी जीत गई। टीएमसी ने अच्छी तरह चुनाव जीता है ये, तो बीजेपी के लिए बड़ा सेटबैक है। और वो भी नतीजा आया G-20 के दरमियान। दिलचस्प बात यह है कि टीवीपुरम ने बाई इलेक्शंस की खबर को बिल्कुल दरकिनार कर दिया, कोई डिस्कशन नहीं, कोई डिबेट नहीं। लेकिन अखबारों में, आमतौर पे अंग्रेजी के अखबारों में, हिंदी में तो बहुत बुरा हाल है, लेकिन वो भी टीवीपुरम का ही एक रूप है, लेकिन अंग्रेजी के बड़े अखबारों में ये खबर सेकंड लीड कहीं छपी है, कहीं बीच के पेज पर छपी है, लेकिन बहुत प्रमुखता से छपी है। तो जो एक आभा मंडल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बना हुआ है, और देश में ही नहीं विदेश में भी, कि वो पूरे देश में सबसे ताकतवर नेता न केवल प्रधानमंत्री के तौर पे मोदी जी हैं, बल्कि वो लोगों के दिलों पर राज करते हैं। विपक्ष बिल्कुल खत्म वहाँ पर हो गया है। मुझे लगता है कि एक खबर पढ़ करके देश और विदेश के भी लोग चकित हो जाएँगे कि कैसे विपक्ष जो है वो करवट एक बदल रहा है, यहाँ की राजनीति एक करवट बदल रही है और विपक्ष जो है अपनी, अपना झंडा लहराता नजर आ रहा है। 2024 के चुनाव के मद्देनजर घोसी के परिणाम और अन्य जगहों के भी परिणाम, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़े इंडिकेटर हैं, बहुत बड़े संकेतक हैं। बाकी दोस्तों G-20 पर एक खास पहलू उसका जरूर मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। G-20 के लिए उसके दरमियान माननीय राष्ट्रपति, महामहिम राष्ट्रपति जी की तरफ से डिनर का आयोजन किया गया है। और उस डिनर में मजे की बात यह है कि देश के पार्लियामेंट में जो दो अपोजिशन लीडर होते हैं, एक राज्यसभा में और एक लोकसभा में। लोकसभा में अधीर रंजन चौधरी हैं, एलओपी विपक्ष के नेता, और राज्यसभा में हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, विपक्ष के नेता। और खड़गे साहब कांग्रेस के, यानी देश की सबसे पुरानी पार्टी और सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी आज है, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। लेकिन इन दोनों को निमंत्रण ही नहीं आया है, इनविटेशन ही नहीं आया है। और तो और कांग्रेस की जो अध्यक्ष रह चुकी हैं कई वर्षों तक, और यूपीए जब सत्ता में था तो वो उसकी चेयर चेयरपर्सन थी सोनिया गांधी, उनको निमंत्रण नहीं है। कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके राहुल गांधी जो अभी पार्लियामेंट में हैं, लोकसभा के मेंबर हैं, उनको भी निमंत्रण नहीं है। और तो और जितनी देश की प्रमुख पार्टियाँ हैं उनके जो फ्लोर लीडर हैं अपोजिशन पार्टियों के, उनको निमंत्रण नहीं है। निमंत्रण किसको है? तो प्रधानमंत्री जी को है, प्रधानमंत्री जी की जो टीम है मंत्रियों की उस, उसको है, जितने मंत्री हैं। इसके अलावा जो मुख्यमंत्रीगण हैं, चाहे जिस पार्टी विचारधारा के हों, सबको गया है, ये बात सही है। लेकिन मजे की बात यह है कि इनविटेशन कार्ड जिन लोगों को जारी हुआ है उसमें कुछ बड़े दिलचस्प नाम हैं। अब मैं आपको कुछ नाम आपके सामने रखता हूं। पहली बात तो ये कि इसमें जैसा मैंने बताया कि बड़े मंत्रियों के अलावा इसमें अंबानी साहब हैं, इसमें अदानी साहब हैं जो देश के बड़े उद्योगपति हैं। अंबानी साहब, अदानी साहब, टाटा ग्रुप के एन चंद्रशेखरन साहब, कुमार मंगलम बिरला साहब, सुनील भारती मित्तल साहब एयरटेल के, ये ये सभी लोग जो हैं बुलाए गए हैं, उसमें इनको इनविटेशन है। लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे को नहीं है, जो देश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस पार्टी, उसके लीडर हैं, उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। सोनिया गांधी को नहीं है, अधीर रंजन चौधरी को नहीं है, और जितने अन्य बड़े नेता हैं किसी को नहीं है। तो इसको लेकर भी काफी चर्चा है और भारतीय जनता पार्टी में भी कई लोग ऐसे हैं जो दबी जुबान से इसको ट्रेडिशन के विरुद्ध मान रहे हैं, लेकिन बोलने की भारतीय जनता पार्टी में औपचारिक तौर पे कौन बोलेगा। और दोस्तों, इसी सरकार के अधीन आमतौर पे राष्ट्रपति भवन के तरफ से जो भी इनविटेशन जाता है उसमें विदेश मंत्रालय की आज के दिनों में खासकर G-20 के दौरान उसमें अहम भूमिका होती है। हम सब जानते हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बदले प्रेसिडेंट ऑफ भारत जो इस बार लिखा गया है इनविटेशन कार्ड जिसकी तरफ से इशू हुआ है, वो पद का नाम प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखा गया है, वह भी विदेश मंत्रालय की तरफ से गया था और विदेश मंत्रालय ने ही उसकी संस्तुति की थी। उसी तरह से 2020 में जब डोनाल्ड ट्रंप भारत आए थे तो प्रेसिडेंट हाउस की तरफ से जो इनविटेशन गया था उसमें लीडर ऑफ अपोजिशन को बुलाया गया था, जितने प्रमुख नेता थे सबको बुलाया गया था। लेकिन इस बार सरकार शायद विपक्षियों पर ज्यादा, I mean उनकी नजर ज्यादा है या जो भी आप कह लीजिए। अब ये इंडिया अलायंस बनने का इसके पीछे कारण है या और क्या दूसरा कोई कारण है या चुनाव का नजदीक होना है, यह समझना बहुत कठिन है, क्योंकि डेमोक्रेसी में इतनी टॉलरेंस, इतना मेलजोल, इतना भाईचारा और सबसे बढ़कर परंपरा का इतना निर्वाह जरूर होना चाहिए कि जो प्रमुख नेता विपक्ष के हैं उनको भी आमंत्रित किया जाए। लेकिन बहरहाल देश के कारपोरेट हाउसेस के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो बड़े उद्योगपति हैं, उनको तो इनविटेशन जा रहा है, जिनका कोई ऑफिशियल स्टेटस नहीं है, जो इलेक्टेड, जो जनता के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, लेकिन जो जनता के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं और अपोजिशन में बैठते हैं उनको नहीं है। तो ये हैरतअंगेज बात है जो मैं आपके सामने जरूर रखना चाहता था। और बाकी G-20, हमारे पास समय कम है, वरना हम G-20 जिस तरह हो रहा है और उसमें माननीय प्रधानमंत्री ने कहा कि G-20 को हम समाज के अंतिम आदमी तक ले जाएंगे या ले गए हैं, लेकिन समाज के अंतिम लोगों की जो स्थिति खासकर राजधानी दिल्ली में है, गरीबों की, बेघरों की, या गरीब, अत्यंत गरीब लोग जो छोटी-छोटी दुकान करके अपना काम चलाते हैं, ये किसी से छुपी नहीं है। कई जगह तो लोगों के मोहल्लों को, लोगों की कॉलोनियों को, लोगों के, लोगों के झुग्गी झोपड़ियों को ढक दिया गया है ताकि बड़े मेहमान देख न सकें जो बड़े-बड़े लोग आए हैं। कहीं सीमेंट की दीवारें खड़ी कर दी गई हैं, कहीं नीले रंग की पट्टी लगा दी गई है और बिल्कुल कर्फ्यू जैसा माहौल है। I mean कई जगह तो बिल्कुल रोड पे आप आ जा नहीं सकते, कुछ एक जगहों पर आने जाने का है, मेट्रो चल रही है।
आज़ाद भारत में मैंने कई बुज़ुर्ग लोगों से पूछा जो मुझसे भी ज़्यादा बुज़ुर्ग हैं कि भाई ऐसा बहुत सारे हमारे यहाँ सम्मेलन हुए हैं, गुट निरपेक्ष आंदोलन का सम्मेलन हुआ है, कॉमनवेल्थ का हुआ है, तो क्या ऐसा कभी हुआ था कि बिल्कुल कर्फ्यू तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन कर्फ्यू जैसी स्थिति पैदा कर दी जाए राजधानी में? तो लोगों ने कहा नहीं, बिल्कुल कभी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन इस बार ऐसा है। अब पता नहीं ये क्या है, ये प्रयोग है या क्या है, या केवल मौजूदा दौर के लिए है या भविष्य के लिए भी है, ये तो भविष्य ही बताएगा। और बिल्कुल दोस्तों आखिर में आ, बहुत एक छोटी खबर लेकिन बेहद महत्वपूर्ण खबर कि देश के चार पत्रकार जो संपादक हैं, संपादक श्रेणी में आते हैं, किसी न किसी अखबार के बड़े संपादक रह चुके हैं, मणिपुर में एडिटर्स गिल्ड की टीम के साथ वो गए, तीन लोग गए और प्रेसिडेंट जो एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया की हैं सीमा मुस्तफ़ा, उनके सहित उन तीनों लोगों को, भारत भूषण जो टेलीग्राफ और एसटी के संपादक रह चुके हैं, संजय कपूर जो हार्ड न्यूज़ के संपादक हैं, सीमा गुहा जो टाइम्स और टेलीग्राफ तमाम जगहों पर काम कर चुकी हैं, इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गया। मामला सुप्रीम कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट से इनको राहत मिली है और आगे सुनवाई है अगले सप्ताह ही, पहले दिन। अब देखना है कि आगे क्या होता है। लेकिन हमने देखा कि मुख्यमंत्री जो मणिपुर के हैं, उन्होंने इन संपादकों को, इन पत्रकारों को एंटी एस्टेब्लिशमेंट तो कहा ही, एंटी नेशनल कह दिया। हैरत अंगेज। इस बारे में हमने एक वरिष्ठ संपादक जो बिजनेस लाइन, जो हिंदू बिजनेस लाइन है, उसकी पॉलिटिकल एडिटर हैं पूर्णिमा जोशी, उनसे बात की थी। आप उनकी, उनके ऑब्जर्वेशन सुनिए इस मामले में।
एक चीफ मिनिस्टर जो कि तीन महीने हो गए और अभी तक वहाँ पे वायलेंस चल रही है, उसको इन लोगों ने वहाँ बरकरार रखा है। उन मतलब सारे देश में हर हर पंजाब के जो जो राज्यपाल हैं वो कहते हैं कि यहाँ की ड्रग की समस्या है इसलिए चीफ मिनिस्टर को बर्खास्त किया जाए। वो ये ये बात कह रहे हैं, ठीक है। इतनी छोटी इत, इत, मतलब छोटी बात नहीं है, लेकिन जो एक स्ट्रक्चरल वहाँ पे इशू है पंजाब में, उसको लेके वो सरकार को बर्खास्त करने की बात कर सकते हैं। लेकिन मणिपुर में जहाँ इतने लोग मर गए हैं, इतनी प्रॉपर्टी का विध्वंस हो गया है और अभी तक वायलेंस चल रही है और दोनों कम्युनिटीज को बिल्कुल आपने उनके बीच में खाई इकट्ठी खड़ी खड़ी कर दी है। और ये चीफ मिनिस्टर जिन्होंने प्रिजाइड किया इसके ऊपर तीन महीने तक, इन ये वायलेंस को खुद ये फ़ैन कर रहे थे, अपने आप ट्वीट कर करके इन्होंने दूसरी कम्युनिटी को आ, को ब्लेम किया। और इनकी इतनी हिम्मत होती है कि ये एडिटर्स जो कि एक संवेदनशील संवेदनशील जो इशू है उसको वो हाईलाइट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मीडिया का रोल क्या था इसमें, उनको ये एंटी नेशनल कह रहे हैं, उनको कह रहे हैं कि हम इन्होंने यहाँ पे वायलेंस को फ़ैन किया। मतलब उनकी इतनी हिम्मत हो जाती है कि तीन महीने तक जिन्होंने जो वायलेंस को कंट्रोल नहीं कर पाए वो दूसरों को ब्लेम कर रहे हैं और एडिटर्स को ब्लेम कर रहे हैं और एफआईआर कर रहे हैं उनके खिलाफ। आ, मतलब इससे बड़ा इस देश में आ, इस देश की विडंबना ये है कि कोई सच बोलने के लिए जो लोग हैं उनकी आवाजें या तो बंद की जा रही हैं या फिर उनको बदनाम किया जा रहा है या फिर उनको फॉरेन एजेंट बना बताया जा रहा है। और सबसे बड़े भारतीयता के आ, के जो ठेकेदार हैं वो ये लोग हैं। और सरकार के खिलाफ अगर कुछ कहा जाए तो फिर आप एंटी नेशनल हो गए।
तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।